नमस्कार शिव पुराण ना अविशेश कारेक्रम्म मित्र आपनो स्वागत करूछू आपनो मित्र नरेशका पड़िया श्रावण मास से पवित्र महिनामा शिव जी नी लिलाने समझवानो आएक नानक्ड प्रयास छे आउसरू करिये श्री पुराण पुर्षोतायर मयाय नमह स्री गनेशाय नमह स्री शीव महा पुराण विद्येश्वर सैहीता प्रयागमा सुझ्जीने मुनियोजवारा तरत पापनो नाश करनारा साधन विशयक प्रश्णा अने तेना थी शरू थाई शे श्री शिव पुराण नो पहलो अध्याई जे आदीमान अंतमा तथा मध्यमापन नित्यमंगल मैई शे जे मनें समानता अथ्वा तूलना क्याई न थी जे आत्माना स्वरूपने प्रकाशित करनारा देवता परमात्मा छे जे मनें पाँच मुक छे औने जे रमता-रमता खेल-खेल मुना नायास जगत नी रचना पालन अने समुहार तथा अनुग्रह अने तिरो भावन पांच प्रबळ कर्म करता रहे छे। परम पुणियमय प्रयाग मा जे ब्रह्मलोक नो मार्ग छे सत्य व्रत्मा तत्पर रहनारा महातेजस्वी महाभाग महात्मा मुनियों ने एक विशार ग्नान यग्ननों आयोजन करिवतु। एक नान यग्नना समाचार साम्भणी ने पावराणिक शिरो मुनि व्यास शिश्य महामुनी सूत जी मुनियों ना दर्शनार थे त्याँ पधार्या। सूत जी ने आवता जोईने ते बदा मुनियों ए समय हर्ष्थी हर्या भर्या थे गया। अने ते द्वारा आपे व्यास जीना मुखे स्वयमनी प्रसनता माटे संपूर्ण पूराण विद्या प्राप्त करी छे। अने इटलेज आप आश्चर्य स्वरूप कथावना बंडार छो। ठीक बराबर एज रिते जेम रतनाकर समुद्र मोटा मोटा रतनों आगार छे तेम। अत्रणे लोकमा भूत वर्तमान अने भविश्य तता बीजी पन कोईक वस्तू छे। ये सर्वती तमे अगनात न थी। अमारू परम सवभाग्या के आ यग्नना दर्शन करवाना माटे आप अहीं बदार्या। अने आ निमित्ते अमारू कशुक कल्यान करना राचो। केम के आपनो आगमन निरर्थक्त होई शकेज नहीं। आ पहला पण हमें आपनी पासे थी शुबा-शूप तत्पनों पुरे-पूर्ण वर्णन सांब्लिव छे। परन्तु एमा अजू अमने पूर्ण त्रूप्ती थाई नथी। अमने तो वारमवारेने सांबलवानी इच्छा थाई छे। ये उत्तम बुद्धिवाला सूत जी आ वकते अमारे एकज वात सांबलवी छे। जो आपनो अनुग्र होई तो गोपनी ये गुप्त होवा छता पां आप ये विशयनों वर्णन करो। गोर कल्यूग आववाती मनुष्य पूर्ण कर्मोती निवरुत्त थाई जाई छे। दुराचार मा फसाई छे। अने बदाज सत्य भाषनती विमूप थाई जाई छे। अन्योंनी निंदा माते तत्पर रहे छे। पार को धन हडब करी लेवानी इच्छा करे छे। येना मन पर पर्स्त्रीना आसक्त थाई जे दुशित थाई छे। अने विजा प्राणियोंनी हिंसा पणते करतो रहे छे। वताना देहने शरीर्नेज आत्मा समझ से। मूड नास्तिक अने पशु बुद्धी राखनार थसे। माता पितानी सातेपन ते द्वेश बुद्धी राख से। ब्राम्मनों लोब रूपी मगरनों कोळियों बनी जशे। अर्थात लोभी बनी जशे। वेद वेचीने पन जिवीका चलावशे। विद्ध्या पन मात्र धन उपार्जनने माटेज बन्षे। मद थी चप्चूर थे जशे। स्वजातीना धर्मनों परित्याग करशे। गणुकरीने लोकोंने ते छेतर शे। ठग विद्ध्यानों ते आश्रो लेशे। त्रणे कालनी संधियाने उपासना ते नहीं करे। ब्रह्म अग्नांती ते शुन्य बन्षे। समस्तक्षत्रिव पन सर्वधर्मनों त्याग करशे। स्वधर्मनों पन त्याग करशे। पुसंगी पापी अने व्यभीचारी थे जाशे। यमना शौरियनों अभाव अशे। तो तेवो पुच्सित चोरीनों काम करशे। अने ये द्वारा जिवीका चलाव शे। शुद्रो जेवो वर्ताव करशे। अने येमना चित्त काम वास्नाना दास बनी जशे। वैश्य, संस्कार ब्रष्ट, स्वधर्मत्यागी, कुमार्गी, मात्र धनो पार्जन परायन तथा। तोल मात्मपन पुतानी कुच्सित पृत्तिनों परिचय देनार रहेशे। आज रिते शुद्रो ब्रह्मनों आचार माती तत्पर थसे। अने तेमने आकरूती उज्वड हसे। अर्थार ते वो पोताना कर्म धर्म छोड़ीने उज्वड फुल फटाग थैने व्यर्थज फर्याकर से। ते स्वबावत होतानो धर्म छोड़शे। इमना विचारपन धर्म विरूद्ध हसे। ते कुटील अने द्वीज लंदक बनी जशे। जो धन मली जशे तो कुकर्म मा जोत्राई जशे। विद्वान थशे तो वाद विवाद मा फसाई जशे। उतानी जातने कुलीन मानी ने चारव वर्णों ने साथे रोटी बेटी नो वियवभार कर्शे। समस्त वर्णों ने उताना कुसंग संपर्क थी भ्रष्ट करशे, अधिकार ने सीमानों मर्यादानों लंगर्ण करशे, औने द्वीजोचित सतकर्मानों अनुष्ठान करनारा थे जशे, कल्यूग निस्त्रीयों कणुखरीने सदाचार्थी प्रष्ट थशे, अने वारम वार तेना पतीनों अपमान करनारी बन्षे, सासो ससरानों द्रोह करनारी बन्षे, तेमने कोईनों ये भई नही लागे, मलीन भुजन करशे, कुझसी थावबाव चेन चाड़ा करवा माते त पर रहे शे, येमना शील स्वभाव खराब थई जशे, अने तेवो पोताना पतीनी सेवा माती विमुक थई जशे माते, ये सुत जी, आरीते जेमनी बुद्धी नस्ट थई गई हशे, तेमने, जेमने स्वध धर्मनों त्याग करे वाशे, आवा लोकों ने आलोक अने पर अने तेथी, जे नाना सर्खा उपाई थी, आमना सर्व पापोनों ततकाल नाश्ट थे जाई, ये उपाई आवकते, कुरूपा पुरुवक अमने बतावो, केम के तमे तो समस्त सिधान्तों ना जानकार छो, अने गनाता छो, वियास जी कहे छे, ये भावी तात्मा मुनिय अने आ वाद साम्भणी ने सुत जी, मनमा ने मनमा भगवान शंकर नु स्मरन करी ने, येमने कहवाला लागया, मित्रों, ये उशू कहवाला लागया, ते अपने बीजा ध्याई मा जोईशू, पवित्र स्रावण मास मा, आपना शीव पुरान ना एक नानकड परीचे करा अमारो प्रयास्चे, अमारी साथे रेजु, नमस्कार, Aum, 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 Aum